ये सात बजे का टाइम आ रहा है हिंदी मीडियम।
अब देखो तो सही, आप तो लिंक पे चला के देखो। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं अरविंद आर्य आप सभी का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज हम फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर जो है एनसीईआरटी से फर्स्ट चैप्टर जो है आपका वो भौतिकी फिजिकल वर्ल्ड है, ठीक है, भौतिक जगत है। तो आज हम उसके आगे सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे पहले, फिर हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। सेकंड चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और ये आपकी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है। अगर आप इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आपको इस चैप्टर का ज्ञान होना परम आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हम स्टार्ट करेंगे आज का <coughs> क्लास। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं हमारा चैप्टर क्या है, चैप्टर नंबर टू। क्या नाम है चैप्टर का? इकाई एवं विमा। इकाई एवं विमा, या इसको हम मापन कह सकते हैं। इसको क्या कह सकते हैं? इकाई एवं विमा, या क्या कह सकते हैं? मापन, ठीक है। कई बुक्स में आपको ये मापन के नाम से मिलेगा या इकाई एवं विमा के नाम से मिलेगा, ठीक है। क्या कहेंगे हम इसको? Unit and dimension, unit and dimension. क्या है ये? Unit and dimension. और इसको कभी-कभी आपको किसी बुक में ये मेजरमेंट के नाम से भी मिल जाएगा, मेजरमेंट, ठीक है। सो हम स्टार्ट करते हैं यूनिट एंड डायमेंशन और मेजरमेंट। तो देखिए, सबसे पहले जो हम इसको सबसे बेसिक क्वांटिटी, सबसे बेसिक चीज़ जो इसमें डिफाइन करनी है वो हम सबसे पहले परिभाषित करें कि भौतिक राशियां होती क्या हैं। भौतिक राशियां, भौतिक राशियां, तो हम डिफाइन करें कि भौतिक राशियां किसे कहते हैं या भौतिक राशियां होती क्या हैं। तो देखिए, भौतिक राशियां क्या होती हैं? प्रत्येक वह राशि जिसका मापन किया जा सकता है उसे भौतिक राशि कहते हैं, एवं जो भौतिकी के या मापन के नियमों का पालन करती है ऐसी राशि को हम क्या कहते हैं? भौतिक राशि कहते हैं। क्या बताइए परिभाषा भौतिक राशि की? प्रत्येक वह राशि, प्रत्येक वह राशि, प्रत्येक वह राशि जिसका मापन किया जा सकता है, प्रत्येक वह राशि जिसका प्रत्येक वह राशि जिसका मापन किया जा सकता है, प्रत्येक वह राशि जिसका मापन किया जा सकता है, मापन किया जा सकता है, ठीक है, क्या बताया? प्रत्येक वह राशि जिसका मापन किया जा सकता है एवं जो किया जा सकता है एवं जो जो भौतिकी के, भौतिकी या मापन के, भौतिकी या मापन के नियमों का पालन करती है, मापन के नियमों का नियमों का पालन करती है, नियमों का पालन करती है, नियमों का पालन करती है, उसे उसे भौतिक राशि कहते हैं। नियमों का पालन करती है उसे भौतिक राशि कहते हैं, उसे भौतिक राशि कहते हैं, उसे भौतिक राशि कहते हैं। ठीक है, क्या बताया? प्रत्येक वह राशि जिसका हम मापन कर सकते हैं उसे हम भौतिक राशि कह सकते हैं। सिंपल लैंग्वेज में कहें तो प्रत्येक ऐसी राशि जिसका मापन किया जा सकता है उसे हम भौतिक राशि कहेंगे। जैसे समझिए, ये पेन है, इसकी आप लंबाई माप सकते हैं, ये एक भौतिक राशि हो गई। इसका आप द्रव्यमान भी माप सकते हैं, ये एक भौतिक राशि हो गई। ठीक है, तो प्रत्येक ऐसी राशि जिसका हम मापन कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं? भौतिक राशि कहते हैं। ठीक है, तो कई सारी ऐसी राशियाँ होती हैं जिनका हम मापन कर सकते हैं और कई ऐसी राशियाँ भी होती हैं जिनका मापन नहीं किया जा सकता है। जिनका मापन नहीं किया जा सकता है वो भौतिक राशि नहीं है। जैसे मैं कहूँ खुशी, ठीक है, तो मैं खुश हूँ, मैं कितना खुश हूँ, इसका केवल अंदाज़ा लगाया जा सकता है, इसका मापन नहीं किया जा सकता, तो ये एक भौतिक राशि नहीं है। बात समझ में आ रही है? भौतिक राशि क्या होती है? वे राशियाँ जिनका मापन किया जा सकता है उसको हम क्या कह सकते हैं? भौतिक राशि कह सकते हैं। फिर आगे देखिए, जो भौतिक राशियां हैं उनको हम परिमाण एवं दिशा के आधार पर चार प्रकार से विभाजित करते हैं। ठीक है, तो क्या लिखेंगे? परिमाण एवं परिमाण एवं दिशा के आधार पर, परिमाण एवं दिशा के, परिमाण एवं दिशा के आधार पर, परिमाण एवं दिशा के आधार पर भौतिक राशियां चार प्रकार की होती हैं। भौतिक राशियां परिमाण एवं दिशा के आधार पर भौतिक राशियां चार प्रकार की होती हैं। भौतिक राशियां चार प्रकार की होती हैं, चार प्रकार की होती हैं। ठीक है, परिमाण और दिशा के आधार पर जो भौतिक राशियां हैं वो कितने प्रकार की होती हैं? चार प्रकार की होती हैं। तो देखिए, हम बात करें परिमाण और दिशा के आधार पर तो भौतिक राशियों के कौन-कौन से चार प्रकार होते हैं उनकी चर्चा करेंगे हम। भौतिक राशियां, तो देखो परिमाण और दिशा के आधार पर मैंने आपको बताया कि जो भौतिक राशियां हैं वो आपकी चार प्रकार की होती हैं। तो ये कौन-कौन से फोर टाइप्स हो गए उनको हमको डिस्कस करना है। तो देखिए चार प्रकार में सबसे पहला प्रकार जो होता है उसको हम कहते हैं अनुपातिक राशि। क्या कहते हैं? अनुपातिक राशि। पहला जो प्रकार है उसको कहते हैं अनुपातिक राशि। दूसरे को हम कहते हैं अदिश राशि, अदिश। तीसरे को हम क्या कहते हैं? सदिश राशि, सदिश। ठीक है, जो भौतिक राशियां हैं वो परिमाण और दिशा के आधार पर चार प्रकार की, अनुपातिक राशि, अदिश राशि, सदिश राशि। अगली हम बात करते हैं तो प्रदिश, एक और प्रकार होता है जिसको हम क्या कहते हैं? प्रदिश राशि। तो परिमाण और दिशा के आधार पर जो भौतिक राशियां हैं वो दो प्रकार की होती हैं, अनुपातिक राशि, अदिश, सदिश और प्रदिश। आप आगे देखेंगे कि मापन के आधार पर हम इसको दो प्रकार से डिवाइड करेंगे। ठीक है, मापन के आधार पर दो प्रकार की और परिमाण और दिशा के आधार पर चार प्रकार की। तो हम सबसे पहले बात करते हैं अनुपातिक राशि की कि ये होती क्या है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम किसको, रेशियोज को। इसको इंग्लिश में रेशियो कहते हैं, इंग्लिश में भी लिखें तो इसको कहते हैं रेशियो, इसको कहते हैं स्केलर, ये आपका हो गया वेक्टर और ये हो जाएगा आपका टेंसर। ये चार टाइप होते हैं। तो हम सबसे पहले अनुपातिक राशि की चर्चा करेंगे, अनुपातिक राशि की बात करेंगे। तो हमने लिखा अनुपातिक राशि, अनुपातिक राशि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान से समझिएगा, आपको एक एक बात समझ आएगी। ठीक है, अनुपातिक राशि, देखिए अनुपातिक राशि को अगर हम डिफाइन करें कि अनुपातिक राशि होती क्या है, इसको परिभाषित करें तो वह राशि जिसमें केवल, वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होता है। क्या होगा? केवल आंकिक मान, कोई भी संख्याएं होगी तो वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होता है, कोई इकाई या दिशा नहीं होती है, उसे हम अनुपातिक राशि कहते हैं। ठीक है, फिर से सुनिए, अनुपातिक राशि क्या बताई आपको, डेफिनेशन क्या बताई अनुपातिक राशि की? वह भौतिक राशि, वह भौतिक राशि वह भौतिक राशि जिसमें केवल, वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होता है, वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होता है, जिसमें केवल आंकिक मान होता है, आंकिक मान होता है। ठीक है, क्या बताया? वह भौतिक राशि जिसमें केवल क्या होगा? आंकिक मान होगा, संख्यात्मक मान होगा, आंकिक मान होता है, कोई इकाई या दिशा नहीं होती है, कोई इकाई या दिशा, कोई इकाई या दिशा नहीं होती है, कोई इकाई या दिशा नहीं होती है, उसे नहीं होती है, उसे उसे अनुपातिक राशि कहते हैं, उसे अनुपातिक, उसे अनुपातिक राशि कहते हैं। ठीक है, तो ये डेफिनेशन हो गई क्या इस रेशो की, अनुपातिक राशि, उसे अनुपातिक राशि कहते हैं। तो आपको क्या बताया, डेफिनेशन क्या बताई, बेसिकली रेशोज क्या होते हैं, अनुपातिक राशि क्या होती है, तो वे भौतिक राशि जिसमें केवल क्या होगा, आंकिक मान होगा। तो जिसमें केवल आंकिक मान होता है, कोई इकाई या दिशा नहीं होती है, उसको हम क्या कहते हैं, अनुपातिक राशि कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के साथ समझेंगे कैसे हुआ ये। तो देखिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम, सबसे पहले उदाहरण लेते हैं। जैसे जैसे आप एक टर्म पढ़ा होगा क्लास टेंथ में, क्या, अपवर्तनांक। अपवर्तनांक, तो अपवर्तनांक कैसी राशि है, एक अनुपातिक राशि है। कैसे? क्योंकि ये दो समान राशियों का अनुपात होती है और इसमें केवल आंकिक मान होता है। जैसे मैं बात करूं कि अपवर्तनांक का फॉर्मूला जो है वो आप कई बार बुक्स में म्यू लिखा रहता है या कहीं कहीं एन लिखा रहता है, तो जो भी है आप उसको कंसीडर करें, या तो म्यू लिखें या एन लिखें, मैं दोनों ही लिख देता हूँ। तो ये होता है निर्वात में प्रकाश का वेग बटे माध्यम में प्रकाश का वेग, या तो म्यू लिख सकते हैं या एन लिख सकते हैं, आप जिससे भी रिप्रेजेंट करना चाहें। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, निर्वात में प्रकाश का वेग और माध्यम में प्रकाश का वेग। इसका मतलब क्या हो गया, ये दो वेगों का अनुपात है, समान राशियों का अनुपात है, इसलिए ये क्या हो गई, अनुपातिक राशि हो गई। और देखें, मैंने एक टर्म और कहा इसमें कि वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होगा। तो अगर आपने टेंथ क्लास को थोड़ा भी ठीक पढ़ा है तो आपने देखा होगा कि अगर मैं अपवर्तनांक लिखता हूं जल के लिए तो ये होता है फोर बाई थ्री। पानी का अपवर्तनांक कितना होता है, फोर बाई थ्री। तो देखो अनु आ, क्या हो गया, आंकिक मान हो गया। या हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसको भाग लगा के एक पॉइंट तीन तीन।
आंकिक मान हो गया इसमें। अपवर्तनांक देखो, अगर आप इकाई की बात करें, इकाई की, तो ये वेग है और ये भी वेग है, ये निर्वात में प्रकाश का वेग है, माध्यम में प्रकाश का वेग। तो अगर आप कहें यहाँ पे इकाई की, तो मैं इसकी वेग की इकाई लिखूंगा मीटर प्रति सेकंड, यहाँ पे भी इसकी इकाई लिखूंगा मीटर प्रति सेकंड। ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे ऊपर नीचे, मतलब इकाई नहीं आएगी। बात समझ में आ रही है, इसकी इकाई नहीं आएगी, तो इसमें कोई इकाई नहीं है। तो आपको क्या बताया, अपवर्तनांक क्या बताया, वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होगा, कोई इकाई या दिशा नहीं होगी, उसको हम क्या कहते हैं, अनुपातिक राशि कहते हैं। और एग्जाम्पल लें, नेक्स्ट, आपेक्षिक घनत्व। आपेक्षिक, आपेक्षिक घनत्व, इसका एक और एग्जाम्पल हो गया आपेक्षिक घनत्व। आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी, ये भी दो समान राशियों का अनुपात है, ठीक है। पानी का अपवर्तनांक और आ, पानी के सापेक्ष किसी पदार्थ का अपवर्तनांक हम ज्ञात करते हैं तो उसको हम आपेक्षिक घनत्व कहते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया, समान राशियों का अनुपात हो गया। और एग्जाम्पल लेते हैं तो हम पढ़ेंगे विकृति। विकृति ये भी आप CLASS-11 में आगे पढ़ेंगे विकृति के बारे में। ये भी क्या हो जाएगा, अनुपातिक राशि है, क्योंकि विकृति दो समान राशियों का अनुपात होती है, दो समान लंबाइयों का या दो समान क्षेत्रफलों का या दो समान आयतनों का अनुपात होती है, इसको हम विकृति कहते हैं, ठीक है। वो आगे आप टाइप पढ़ोगे कि जैसे लंबाइयों का अनुपात है तो अनुदैर्ध्य विकृति होगी, क्षेत्रफलों का अनुपात होगा या आयतनों का अनुपात होगा, तो अलग-अलग टाइप की ऐसे विकृति पढ़ेंगे हम। तो अभी तो आप सिंपल समझिए कि विकृति भी क्या होती है, अनुपातिक राशि होती है, तो समान राशियों का अनुपात होती है, ठीक है। नेक्स्ट इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में एक हम पढ़ेंगे टर्म परावैद्युतांक। परावैद्युतांक, परावैद्युतांक भी दो समान राशियों का अनुपात होगा, ठीक है। तो ये सब इसके एग्जाम्पल हो गए किसके, अनुपातिक राशि के। तो बात समझ आई, अनुपातिक राशि आपको क्या बताई, वह भौतिक राशि जिसमें केवल आंकिक मान होगा, कोई इकाई या दिशा नहीं होगी, उसको हम क्या कहेंगे, अनुपातिक राशि कहते हैं। फिर देखिए इसके बाद अनुपातिक के बाद हमने नेक्स्ट डिफाइन किया था किसको, अदिश को। तो देखिए अदिश देख लेते हैं एक बार कि अदिश राशियां क्या होती हैं। अदिश राशि, अदिश, देखिए अदिश राशि क्या होती है, अदिश राशियां किसे कहते हैं, तो हम बात करें अदिश राशि क्या होगी, वह भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। अदिश राशि क्या होती है, बेभौतिक राशियां जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती, उसको हम क्या कहते हैं, अदिश राशि कहते हैं। तो पहले परिभाषा लिखें, क्या लिखेंगे, वह भौतिक राशि, वह भौतिक राशि वह भौतिक राशि जिसमें केवल, वह भौतिक राशि जिसमें केवल, जिसमें केवल परिमाण होता है, केवल परिमाण, वह भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होता है, परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। वह भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, नहीं होती है, उसे अदिश राशि कहते हैं। दिशा नहीं होती है उसे अदिश राशि कहते हैं, उसे अदिश राशि कहते हैं, अदिश राशि कहते हैं। ठीक है, तो क्या बताया, अदिश क्या होती हैं? बेभौतिक राशियां या वे भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होगा। क्या होगा? परिमाण होगा, दिशा नहीं होगी, उसको अदिश कहेंगे। अब हम यहाँ पे एक बात आती है टर्म, ये जो आया परिमाण, होता क्या है परिमाण? तो देखो परिमाण की अगर हम बात करें तो आंकिक मान और इकाई के गुणनफल को हम परिमाण कहेंगे। आंकिक मान और इकाई के गुणनफल को क्या कहेंगे? परिमाण कहेंगे। तो जैसे इसके एग्जाम्पल लिखें हम, तो देखिए उदाहरण लिखते हैं, जैसे अदिश राशियां कौन-कौन सी होती हैं, तो हम बात करें लंबाई एक अदिश राशि है। लंबाई जैसे आप किसमें नाप सकते हैं लंबाई, तो हम लंबाई नाप सकते हैं मीटर में। जैसे मैंने कहा कोई लंबाई है तीन मीटर या पाँच किलोमीटर, ठीक है, या दो सेंटीमीटर, तो ये क्या हो गए, सभी लंबाइयों के मात्रक हो गए। तो देखो आंकिक मान और इकाई आ रही है सीधे, तो इसको हम कहेंगे परिमाण। तो परिमाण क्या, तो क्या बताया, वह भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होगा। तो लंबाई को आप इस तरह से नाप सकते हो मीटर में, किलोमीटर में, सेंटीमीटर में, तो परिमाण हो गया। इसमें कोई दिशा नहीं होगी, ठीक है, दिशा की बात नहीं करेंगे। तो एक एग्जाम्पल हो गया लंबाई। दूसरा हो गया द्रव्यमान। द्रव्यमान में भी परिमाण कैसे हम कहेंगे, कोई भी वस्तु है, जैसे हम कहें पाँच ग्राम, दो किलोग्राम, ठीक है, दस मिलीग्राम, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, देखो परिमाण आ गया ये आंकिक मान और इकाई। तो द्रव्यमान क्या हो गया कि वह बहुत, ये भी एक ऐसी राशि है जिसमें परिमाण है, दिशा नहीं है, इसलिए ये अदिश राशि हो गई, ठीक है। और देखते हैं, देखो जब भी हम अदिश की बात करेंगे तो उसके साथ आप देखना दिशा जोड़ के देखना अजीब सा लगेगा। जैसे मैं कह दूं कि हम कोई भी वस्तु खरीदने गए दुकान पर, जैसे चीनी खरीदने गए, तो हम उससे ये कहते हैं दो किलोग्राम चीनी दे दो उत्तर दिशा में। बहुत अजीब लग रहा है ना ऐसे कहना, तो हम केवल परिमाण बोलते हैं ना कि दो केजी चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया कि वह भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होगा, दिशा नहीं होगी। लंबाई हो गया, इसके एग्जाम्पल द्रव्यमान हो गया। और देखें इसके एग्जाम्पल समय हो गया। समय भी आप क्या केवल परिमाण बोलते हो, क्या बोलते हैं, आठ घंटे, दो मिनट, पाँच सेकंड, तो आप क्या बोल रहे हो? केवल परिमाण बोल रहे हो, इसके साथ दिशा नहीं आएगी। तो ये भी इसका एग्जाम्पल हो गया, किसका? अदिश का। और एग्जाम्पल लिखें हम तो और कह सकते हैं अदिश में क्या? ताप। ताप भी किसका एग्जाम्पल हो गया? अदिश राशियों का। तो बात समझ में आ रही है? तो ये समझ आया अनुपातिक राशि क्या होती है, अदिश राशि क्या होती है। इसके बाद आगे सदिश क्या होते हैं, प्रदिश क्या होते हैं, इनको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। जो आपको पढ़ाया जाए रेगुलर वो डेली पढ़ के आना है ताकि आपको सब्जेक्ट बहुत अच्छे से समझ आए। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर से मिलते हैं एक और नई क्लास में। तब तक पढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.